नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। मेरी रसोई में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए immunity power बढ़ाने वाली बड़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। यह बड़ी हमारी प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन सभी से भरपूर है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इस बड़ी को बनाने के लिए यहाँ लिए मैंने आधा कटोरी बादाम, वन फोर्थ कटोरी के करीबन दोनों मगज है, और ये ले लिए मैंने आधा कटोरी अखरोट और साथ में लिया आधा कटोरी नारियल कसा हुआ और आधा कटोरी के करीबन काजू। यहाँ ले ली है मैंने खसखस, पॉपी सीड। पॉपी सीड्स को छोड़कर बाकी सभी ड्राई फ्रूट्स को हल्का रोस्ट करके हमने पीस लिया है। अब यहाँ ले ली है मैंने खजूर, जिसे कि मैंने दूध में भिगो कर रखा था। अगर आपके पास ताज़ी खजूर हो तो उसे आपको भिगोने की भी ज़रूरत नहीं है। इसे भी डाल दिया है मैंने मिक्सचर के जार में। ये मैंने एक बाउल के करीबन ली है और इसे मैंने पीस लिया है। बिल्कुल महीन पेस्ट नहीं बनाना है, इसे इसी तरह का बनाना है, हल्का सा मैश किया हुआ। अब मैंने रख दी है एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाल दिया है मैंने एक से दो चम्मच के करीबन घी, देसी शुद्ध घी, जिसे कि हम होने देंगे गरम। जब तक हमारा घी गर्म होता है तब तक मैं आपसे एक बात कह दूं, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में दिए बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे कि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। और हमारा घी हो चुका है गरम। अब हम इसमें हमारी जो खजूर हमने पीस कर रखी है वो डाल देंगे। इसे हम लगातार चलाते हुए हल्का सा इसका दूध जो हमने इसमें भिगोया था वो सूखने तक हम इसे पका लेंगे, यानी कि इसका मॉइस्चर जो है चला जाए तब तक हमें इसे चलाते रहना है। फ्रेंड्स, मैंने नॉर्मल कढ़ाई ली है, आप इसकी जगह पे नॉन स्टिक की कढ़ाई भी ले सकते हैं। नॉर्मल कढ़ाई में ये जल्दी चिपकने लग जाता है तो इसे मुझे लगातार चलाते रहना होगा। अब ये हमारा बिल्कुल सही है और इसमें मैंने डाल दिया हमारे जो पीसे हुए सारे ड्राई फ्रूट्स और डाल दी है साथ में खसखस यानी पॉपी सीड्स। अब इसे हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स, ऊपर से नीचे चलाते हुए हमें सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आ, मैंने इसमें कोई शुगर ना जैगरी कुछ भी ऐड नहीं किया है। हमारी खजूर ऑलरेडी जो है स्वीट होती है, तो ये डायबिटीज़ पेशेंट भी इस वड़ी का यूज़ कर सकते हैं। आप इसे खजूर की स्वीट भी कह सकते हैं, लेकिन ये स्वीट के रूप में नहीं है, ये हमारे शरीर की immunity power बढ़ाने के लिए है, जिसे कि हमें मिठाई के रूप में इसे नहीं खाना है। सिर्फ नॉर्मल एक छोटा सा पीस या एक छोटा सा इसका लड्डू जो है उसे ही हमें लेना है। इसके साथ इसको खाने के बाद आपको दूध ज़रूर पीना है, जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है और हमें ताकत भी देता है। तो ये हमारी मिक्सचर जो है रेडी हो चुका है और इसे मैंने एक ग्रीस की हुई थाली में निकाल दिया है। तो थाली को ऑलरेडी मैंने ग्रीस करके रख लिया था। आप इसके चाहें तो वड़ी बनाएं, चाहे तो इसकी छोटे-छोटे से बॉल्स बना के लड्डू का शेप भी इसे दे सकते हैं। तो मैंने सारा मिक्सचर जो है निकाल दिया है और इसे मैंने फ्लैट कर दिया है। आप किसी भी कटोरी की सतह से या फिर खुरपी से किसी भी स्पेचुला से आप इसे बिल्कुल फ्लैट कर लीजिए। तो ये देखिए हमारा बिल्कुल बिल्कुल प्लेन हो चुका है। अब इसमें मैं अभी जल्दी ही कट लगा दूंगी क्योंकि ये बिल्कुल ठंडा होने के बाद इसमें कट थोड़े से मुश्किल से लगेंगे। तो इसके ऊपर मैं चाकू की सहायता से कट कर देती हूँ।
बस एक Wadi ही हमारी immunity को बढ़ाने के लिए बहुत है। ये हमारे शरीर को शक्ति, स्फूर्ति, या हमारे शरीर में कोई भी पेन हो जैसे कि घुटनों का, कमर का, उन सब में हमें ये बड़ी जो है, ये स्वीट जो है रिलीफ देती है। बस अब इसे हम थोड़ी देर ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद हम इसे पीसेस में कट कर लेंगे। आपको यह स्वीट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अपनी बहन के साथ अपना प्यार बनाए रखिएगा। धन्यवाद।